अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Learning With Anosha. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। BA BSc part 2 computer science practicals की प्रेपरेशन के लिए ये वीडियो बनाई गई है। इससे पहले सेवन वीडियोस बनाई जा चुकी हैं जो कि database management system Microsoft Access को कवर कर रही थी। आप उनको अच्छे तरीके से स्टडी कर सकते हैं ताकि आपकी कंप्लीट प्रेपरेशन हो जाए। आज की वीडियो ऑपरेटिंग सिस्टम को कवर करेगी। ऑपरेटिंग सिस्टम ज़्यादातर जो सेंटर्स में इंस्टॉल मिलेगा आपको वो windows 10 मिलेगा, इसीलिए मैं आपको windows 10 पे प्रेपरेशन करवाऊंगी, क्योंकि इससे पहले जो प्रैक्टिकल नोटबुक्स और बाकी चीज़ें हैं उसमें विंडोज़ एक्सपी है जो कि मोस्टली अब इंस्टॉल्ड नहीं मिलती आपको सेंटर्स में या डिफरेंट लैब्स में। तो इसीलिए windows 10 पे प्रिपरेशन कराऊंगी ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, और इवन अगर आपने इस पर भी प्रैक्टिस की होगी तो आपको बाकी किसी विंडो के ऊपर विंडो 8 या कोई भी विंडो मिलती है तो उसके ऊपर आपको प्रैक्टिस ईजी हो जाएगी। और आप लोग अप, आपके पास जितने भी जो जो सिस्टम्स हैं आपके घरों में और उस पर जो भी विंडोज़ है आप उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा ताकि आपकी इसकी प्रिपरेशन हो जाए। तो जनाब अगर आपके पास windows 10 नहीं भी है घर में तब भी मिलते जुलते ही स्टेप्स होंगे, बहुत डिफरेंट नहीं है। तो जनाब यहाँ पे आपको डेस्कटॉप नज़र आ रही है, डेस्कटॉप पे आइकन्स हैं, फोल्डर्स हैं, कुछ रिसाइकल बिन मौजूद है। इसके अलावा नीचे टास्क बार है जिसके ऊपर स्टार्ट बटन, सर्च ऑप्शन है और ये बाकी आपको date and time and all that नज़र आ रहा है। अच्छा, सबसे पहला जो मैं टास्क आपको करवाने लगी वो ये कि इसके डेस्कटॉप का बैकग्राउंड चेंज करते हैं, बैकग्राउंड इमेज चेंज करते हैं। वो करने के लिए राइट क्लिक करेंगे और जो आपके पास ये मेन्यू ओपन हुआ है शॉर्टकट, इस पर पर्सनलाइज पे क्लिक कर देंगे। आपके सामने एक विंडो आ जाएगी। उस विंडो में देखिए आपके पास पिक्चर्स की भी ऑप्शन है, यानी आप बैकग्राउंड एज अ पिक्चर रख सकते हैं। इस पे क्लिक किया, सॉलिड कलर रख सकते हैं आप कोई, इनमें से कोई सॉलिड कलर रख लें बैकग्राउंड पे, या आप स्लाइड शो यानी डिफरेंट पिक्चर्स का किसी फोल्डर पे आप सेट कर दीजिएगा, फोल्डर के अंदर पिक्चर्स होंगी और उसमें वो बार बार चलती जाएंगी, ऑटोमेटिकली खुद ही चेंज होती जाएंगी। ठीक है, तो फ़िलहाल कोई पिक्चर रख लेते हैं। यहाँ पे ये मेरा लोगो है, इसको सिलेक्ट किया और ये देखिए थोड़ा ब्लरी सा हो रहा है अगर मैंने ये लोगो किया है, और इसमें नीचे जो चूज़ अ फिट की ऑप्शन है उसमें फिल सिलेक्ट हुआ हुआ है। ठीक है, अगर जस्ट मैं लोगो लगाती हूँ, ये देखिए फिल कर दिया, यानी पूरी स्क्रीन पे आ गया और वो थोड़ा ब्लरी सा आ रहा है हमारे पास। इसी तरह से इसको हम फिट की ऑप्शन कर सकते हैं कि पूरी पिक्चर फिट हो जाए। ये आप सिलेक्ट कर सकते हैं पूरी पिक्चर स्क्रीन पे जहाँ तक आती थी वो, क्योंकि डेफिनेटली वो स्क्रीन की अलाइनमेंट और उसकी अलाइनमेंट डिफरेंट है। स्ट्रेच कर सकते हैं कि स्क्रीन को बस पूरा फिल कर दे किसी न किसी तरीके से अपने आप को मैनेज करके। टाइल कर सकते हैं, उसमें रिपीट होना शुरू हो जाती है। ठीक है, देखिए रिपीट हो रही टाइल में, और सेंटर कर देंगे तो जस्ट एक ही सेंटर पे आ जाएगी। डिफरेंट ऑप्शन से आप देखें बैकग्राउंड चेंज करें, अगर आप स्पेसिफाई किया हुआ है कि इनमें से ये ऑप्शन सिलेक्ट करें तो आप वो ऑप्शन सिलेक्ट कर लें, अगर स्पेसिफाई नहीं किया तो आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर लें। आपका मकसद है बैकग्राउंड चेंज करना। तो इस तरीके से windows 10 में आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। इसको क्लोज करेंगे, बैकग्राउंड चेंज हो चुका है।
दूसरा टास्क जो हम करेंगे वो है स्क्रीन सेवर अप्लाई करना, ठीक है। स्क्रीन सेवर ये होता है कि जब आप एक्टिव नहीं है आपका कंप्यूटर, ठीक है, जो जो छोटी छोटी बातें बताती हूँ ना ये वाइवा में आ सकती हैं, ठीक है। मैंने बहुत सारे डेटाबेस में भी, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की जब प्रैक्टिकल्स कराए थे तब भी बहुत सारी मैंने बातें बताई, ठीक है। अच्छा, वाइवा के लिए एक और इंपॉर्टेंट बात बताऊँ कि मेरी एम सी क्यूज़ की वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की भी है और ऑपरेटिंग सिस्टम की भी। आप वो अगर सुन लेना एक दफ़ा वो एम सी क्यूज़ की वीडियो जो मेरे चैनल पे पड़ी हुई, आपका वाइवा बहुत अच्छा होगा, क्योंकि उसके अंदर मैंने सारे वैसे ही कॉन्सेप्ट्स बताए हैं जो वाइवा में पूछे जा सकते हैं। तो वाइवा के लिए अगर आप प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो वो एम सी क्यूज़ की वीडियोज़ आप सुन लें, उसमें आपको सारे कॉन्सेप्ट्स ऐसे कर, करवा दिए गए हैं कि आपको वाइवा करना मुश्किल नहीं होगा। अच्छा जनाब, तो हम लोग क्या करने लगे हैं कि अब हम स्क्रीन सेवर अप्लाई करें कि जब एक्टिव नहीं है स्क्रीन तो क्या आए, पिक्चर आए, कोई मूव करती हुई, कोई टेक्स्ट मूव करे, तो उसको यही सेम तरीका है, उसके लिए भी आपने राइट क्लिक करना है, पर्सनलाइज पे क्लिक करना है जी, यहाँ पे लॉक स्क्रीन की ऑप्शन है, आपने उस पर क्लिक करना है, ठीक है। फ़िलहाल लॉक स्क्रीन पे ना कुछ इस तरह से टाइम आ रहा होता है, डेट आ रही होती है और कोई पिक्चर बैकग्राउंड पे आ रही होती है, ठीक है। यहाँ देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल किया तो नीचे स्क्रीन सेवर सेटिंग की ऑप्शन आ रही है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। एक बॉक्स ओपन होगा, उसके अंदर से स्क्रीन सेवर पे आपने अप्लाई करना है। आप कोई थ्री डी टेक्स्ट उस पर रोटेट करवाना चाहते हैं, कोई बबल्स चाहते हैं कि स्क्रीन पे आए, बबल्स करेंगे तो ये देखें स्क्रीन पे आपकी, ये देखिएगा बबल्स आना शुरू हो जाएंगे। प्रीव्यू में आपको नज़र आ रहा होगा कि बबल्स आना शुरू हो गए स्क्रीन पे, ठीक है। इसी तरह से मिस्ट्री, मिस्ट्री का अगर इफेक्ट देखेंगे तो ये देखें, प्रीव्यू करें, ये देखिए कुछ मिस्ट्री कुछ इस तरह से इफेक्ट होगा, सही है। तो ये डिफरेंट इफेक्ट्स हैं, आप इनमें से कोई भी लगा लें। अगर आपको कोई स्पेसिफाई किया गया है कि ये इफेक्ट लगाना है तो वो वाला इफेक्ट लगा लें। देखिए रिबन्स का इफेक्ट है, ठीक है। या अगर नहीं किया गया तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी लगा सकते हैं। थ्री डी टेक्स्ट लगा सकते हैं। थ्री डी टेक्स्ट का मतलब है कोई टेक्स्ट मूव करेगा। इसको प्रीव्यू करके देखें, ये देखें टेक्स्ट मूव कर रहा है, मैंने लिखा हुआ था Learning With Anosha, वो मूव कर रहा है। तो इसकी मज़ीद सेटिंग वगैरह में जाके आप टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, स्पिन करे ना करे, सी सॉ मूव करे, ठीक है। सॉलिड कलर यूज़ करना है, कोई कस्टम कलर सिलेक्ट कर लें यहाँ से, ठीक है, कोई भी कलर सिलेक्ट कर लें, उसको अप्लाई कर दें, ओके कर दें। तो इस तरह से आप प्रीव्यू करके देखें तो देखें वो कलर भी अप्लाई हो गया, सी सॉ में मूव कर रहा है अब। तो इस तरह से आप स्क्रीन सेवर अप्लाई करके ओके कर दीजिएगा। और ये स्टेप जो आप जैसे जैसे परफॉर्म करेंगे इन्हीं को लिख भी दीजिएगा। मैंने एक प्रैक्टिकल प्रोसीजर के साथ लिखना भी बताया था, उसी को फॉलो कर लें। जैसे ही जो स्टेप करते हैं उसको आप एज it is लिख दें। तो ये हमारा स्क्रीन सेवर का भी हो गया। अब थर्ड टास्क ये करते हैं कि डेट एंड टाइम, इसका भी एक क्वेश्चन आ जाता है। ये जितने भी मैं आपको करवा रही हूँ ना टास्क, ये सारे इंपॉर्टेंट है जो कि पेपर्स में आए हुए भी हैं और आ भी सकते हैं। डेट एंड टाइम सेट करना। अब ये देखिए नीचे ऑप्शन है आपका टेक्स्ट, टेक्स्ट बार जो है इसके ऊपर डेट एंड टाइम की ऑप्शन आ रही है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये, ये विंडो ओपन होगी, ठीक है। अगर आपने डेट एंड टाइम सेट करना है तो फिर आप क्या करेंगे, आपने इस पर राइट क्लिक करना है डेट एंड टाइम पे और एडजस्ट डेट एंड टाइम पे क्लिक कर देना है। ये देखिए आपके सामने विंडो ओपन हो जाएगी जिसके अंदर आप एडजस्टमेंट कर सकते हैं डेट एंड टाइम की। फ़िलहाल यहाँ पे लिखा हुआ है सेट टाइम ऑटोमेटिकली, ये ऑटोमेटिकली सेट हो रहा है। आप इसे ऑफ कर सकते हैं तो आपके पास इसको खुद से सेट करने का, ये चेंज करने का भी बटन आ रहा है, आप खुद से इसको चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे चेंज पे आपने क्लिक करना है और ये देखें कि डेट आपने जो भी चेंज करनी, फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ आज दिसंबर है, ठीक है, इस तरह से करके। और मैं टाइम भी सेट करना चाह रही हूँ कि सेवन्थ समथिंग टाइम हो रहा है, ठीक है, A M P M. Change पे क्लिक कर दूँगी तो आप देखें ये चेंज हो चुका हुआ है, सही, ऑटोमेटिकली सेट हुआ, चेंज हो गया। मैं इसको सेट ऑटोमेटिकली करूँगी तो देखें ऑटोमेटिकली दोबारा से सही वाली डेट एंड टाइम पे आ गए। तो अगर वो कहें कि अपना डेट एंड टाइम सेट करें या चेंज करें तो आप यहाँ से चेंज के बटन से ईजीली इसे कर सकते हैं। इसको क्लोज़ कर देते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कंट्रोल पैनल के थ्रू ये काम करें तो आपने सिंपल क्या करना है, टाइप here to search, जो भी आपको टूल चाहिए होगा ना आप इजीली सर्च कर लीजिएगा। कंट्रोल पैनल आ भी रहा होगा, रिसेंट अगर आपने सर्च किया, नहीं तो आप यहाँ कंट्रोल पैनल लिखिएगा, टॉप पे आ जाएगा सबसे, ठीक है। आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा, वहाँ से जाके आपको बहुत सारे टूल्स एंड फीचर्स मिल जाएंगे। देखिए सिस्टम सिक्योरिटी रिलेटेड यहाँ पे है, hardware and sound related, network, program, appearance and personalization, ये जो अभी हमने काम किया ये अपीयरेंस एंड पर्सनलाइजेशन में हमें इसके टूल्स मिल जाएंगे। ये देखिए फोल्डर की भी ऑप्शन है, फॉन्ट वगैरह की भी ऑप्शन है, क्लॉक एंड रीजन की ऑप्शन है, ठीक है। डेट एंड टाइम सेट करना, यहाँ से आप डेट एंड टाइम सेट कर सकते हैं। इधर से भी क्लिक करके देखें आपके पास ऑप्शन आ जाती है चेंज डेट एंड टाइम की, आप इस पर क्लिक करें, यहाँ से भी आप डेट एंड टाइम सेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी का। ओके करेंगे वो चेंज हो जाएगा जो भी आपने यहाँ सेलेक्ट किया होगा, सेट किया होगा, ठीक है। इसी तरह से आप टाइम जोन वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। ये टाइम जोन चेंज करने की ऑप्शन अभी फ़िलहाल कराची का है, आप किसी और कंट्री का भी सेट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ से भी काम किया जा सकता है कंट्रोल पैनल में जाके, और वहाँ पे भी डायरेक्ट हमारे पास ऑप्शंस भी ये दोनों तरीके ठीक है, आपको कोई ये नहीं कहेगा कि आपने ये गलत किया या कैसे किया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टास्क की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट टास्क ये करते हैं कि हम अपने वेब ब्राउज़र का जो स्टार्टिंग पेज होता है ना, होम पेज, वो हम सेट करते हैं P U dot E D U dot P K, यानी हमारा जो ब्राउज़र है वो जब ओपन हो तो P U dot E D U dot P K open हो। आप अक्सर देखते हैं कि एम एस एन या गूगल का पेज ओपन होता है जब हम स्टार्ट करते हैं ब्राउज़र, तो हम होम पेज सेट कर देते हैं P U dot E D U dot P K. उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दोबारा कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा। ये कंट्रोल पैनल के अंदर हम चले गए, ठीक है। नेटवर्क एंड इंटरनेट पे क्लिक करेंगे हम लोग, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इंटरनेट ऑप्शंस में लिखा हुआ है चेंज योर होम पेज, हम इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ देखें go dot Microsoft dot com ये है फ़िलहाल, ठीक है। आप यहाँ कर दें एच टी टी पी, ठीक है, कॉलन डबल स्लैशेस इसी तरह से, और यहाँ पे आप कर दें W W W dot P U dot E D U dot P K, ये हमने सेट कर दिया, ठीक है। और स्टार्ट विद होम पेज, जब भी स्टार्ट हो हमारा ब्राउज़र तो होम पेज के साथ स्टार्ट हो, ओके कर दिया हमने इसको, ठीक है, ओके पे क्लिक कर दिया। अब हम देखते हैं हमारा ब्राउज़र ओपन करके कि क्या वो होम पेज के साथ स्टार्ट होता है या नहीं। अब हम क्या करेंगे, इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन कर लेते हैं। अच्छा, इंटरनेट एक्सप्लोरर पे ही आपका ये होम पेज सेट सेट होगा, ठीक है। आप ये ना समझिएगा कि गूगल क्रोम या वो सारे ब्राउज़र्स जो हैं उन पे सेट नहीं होगा, डेफिनेटली उनके लिए सेपरेटली जाके आपको करना पड़ेगा। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर पे देखें P U dot E D U dot P K ये ओपन हो गया, होम पेज यहाँ पे सेट हो गया हुआ है, ठीक है जनाब। तो अब हम नेक्स्ट टास्क की तरफ चलते हैं। ये मैंने आपको करके दिखा दिया, इसको क्लोज़ कर देते हैं। अब हमें ये टास्क करना है कि हमें रेजोल्यूशन स्क्रीन की, डिस्प्ले स्क्रीन की रेजोल्यूशन को चेंज करना है। तो उसी तरीके से आप राइट क्लिक कर सकते हैं। मैं आपको कंट्रोल पैनल से भी दिखा देती हूँ ताकि आपको उससे भी आइडिया हो जाए, आपको दोनों मेथड पता हो। कंट्रोल पैनल ओपन कर लेते हैं। अच्छा, पहले कंट्रोल पैनल में मैं किसी और मज़ीद मेन्यू को ओपन करूँ, मैं आपको एक और ऑप्शन दिखा देती हूँ। ये देखिए कैटेगरी लिखा हुआ है यहाँ पे, व्यू बाय कैटेगरी। आप इस पर क्लिक करके आप लार्ज आइकन आइकन या स्मॉल आइकन्स भी कर सकते हैं। उसमें आपको देखें डिटेल में ज़्यादा ऑप्शंस मिल जाएंगी और आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगी कि मैंने किस पे क्लिक करना है। देखें डेट एंड टाइम ऑलरेडी आपको अलग से मिल गया, फॉन्ट अलग से मिल गया, कीबोर्ड, माउस, सबकी ऑप्शंस आपको यहाँ नज़र आ जाएंगी अलग से ना। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा कोई भी ऑप्शन। तो अब हम लोगों ने क्या करना है, हमने रेजोल्यूशन स्क्रीन की चेंज करनी है। उसके लिए आप दोनों तरीक़ों से कर सकते हैं। आप पर्सनलाइज सेटिंग्स में भी जा सकते हैं जो ऑलरेडी हमने डेस्कटॉप पे देखी थी। इसके अलावा आप इंटेल एच डी ग्राफिक्स के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे जो ड्राइवर्स हैं उससे डिस्प्ले सेटिंग्स को चेंज किया जा सकता है। ये देखिए डिस्प्ले पे क्लिक किया और यहाँ पे देखिए रेजोल्यूशन की ऑप्शन है, आप यहाँ से रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। एट हंड्रेड बाई सिक्स हंड्रेड भी कर सकते हैं। उसे अप्लाई करेंगे तो देखिएगा कि किस तरह से चेंज हो जाएगी हमारी रेजोल्यूशन। ये देखिए कुछ अजीब सी रेजोल्यूशन हो चुकी हुई है इस वक्त, ठीक है। इसको वो कह रहे हैं कि आप इस चेंजिंग को रखना चाहते हैं, रिवर्ट करना चाहते हैं, तो मैं इसे नो कर देती हूँ क्योंकि मैं ओरिजिनल वापस रेजोल्यूशन में आ जाती हूँ। इस तरीके से आप रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। एक ये तरीका। रेजोल्यूशन चेंज करने का दूसरा तरीका ये है कि डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करें और डिस्प्ले सेटिंग पे क्लिक करें। यहाँ पे जो विंडो आपके पास ओपन होगी, यहाँ पे आपके पास स्क्रीन साइज़ ऑप्शन है, लैंडस्केप ओरिएंटेशन का है, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप, और इसके साथ साथ ये डिस्प्ले रेजोल्यूशन का भी ऑप्शन है। यहाँ से आप रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। देखिए आपको रेजोल्यूशन चेंज नज़र आ रही होगी, इसको रिवर्ट कर देते हैं वापस। तो इस तरीके से भी आप रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ जो मैं करवाने जा रही हूँ वो है कि कर्सर को आपने किस तरह से कस्टमाइज़ करना है या चेंज करना है। उसके लिए आपको माउस का अगर आपने आइकन चेंज करना हो, ठीक है, उसके लिए आपको कंट्रोल पैनल में जाना पड़ेगा।
अच्छा, windows 10 में समटाइम्स ये होता है ड्राइवर्स का क्लैश आता है हमारे माउस का, और क्योंकि इसमें टच पैड भी ऐड होता है तो समटाइम्स नहीं भी चेंज होता है, से कोई मसला नहीं, आप स्टेप्स लिख दीजिएगा, ठीक है। माउस पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद आपने पॉइंटर्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे पॉइंटर्स हैं, आप इनमें से कोई भी पॉइंटर सिलेक्ट कर लीजिएगा, कोई भी यहाँ पे ऑप्शन सिलेक्ट करके, तो उसके बाद उसको अप्लाई करके, ये देखिए अप्लाई हो गया, ओके कर दीजिएगा, ये ब्लैक कलर में आपके पास पॉइंटर आ गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर लीजिएगा। माउस चेंज हो गया, यानी जो पॉइंटर है। इसके अलावा ये भी टास्क आ सकता है कि राइट बटन को लेफ़्ट और लेफ़्ट को राइट के तौर पे यूज़ करें। तो सिंपल बटन्स पे जाएंगे और ये switch primary and secondary button के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए अब यहाँ पे ब्लू जो है हमारा राइट पे आ गया, यानी जो हम सिलेक्ट करेंगे अब हमें राइट क्लिक करना पड़ेगा तभी हम सिलेक्ट कर पाएंगे या कोई एप्लीकेशन ओपन कर पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं। इसको ओके कर देंगे राइट क्लिक करके। अब मैं देखिए राइट क्लिक कर रही हूँ तभी कुछ ओपन हो रहा है, ठीक है। लेफ़्ट क्लिक पे शॉर्ट मेन्यू ओपन हो रहा है, ये देखिए, और राइट क्लिक पे सारे जो मेन फंक्शनलिटी है वो हो रही है। तो मैं इसको वापस दोबारा चेक कर देती हूँ क्योंकि मेरे लिए प्रॉब्लम है इसको यूज़ करना राइट क्लिक के सारा। तो आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं, इसको ओके कर दिया। अब हम ये करते हैं कि एक फ़ोल्डर क्रिएट करते हैं डेस्कटॉप पे, उसको हाइड और अनहाइड करते हैं, ये टास्क भी आ जाता है। सिंपल आपने राइट क्लिक करना है, न्यू पे क्लिक करना है, फोल्डर की ऑप्शन आ रही है, आपने इस पे क्लिक कर देना है, फोल्डर क्रिएट हो गया। इसका नाम रख देते हैं टेस्ट फोल्डर। अच्छा, मैं शायद आप लोगों के लिए ना ये थोड़ा विजिबल ना हो बैकग्राउंड ना, मैं इसको चेंज कर देती हूँ, एक मिनट रुकें। जी, मैंने चेंज कर दिया। अब देखें टेस्ट फोल्डर आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। इसका साइज़ अगर आपको नहीं नज़र आ रहा तो बढ़ा देती हूँ मैं इसको, साइज़ थोड़ा बड़ा कर दिया है। ये टेस्ट फोल्डर है, इसको हमने हाइड और अनहाइड करना है। इस पर राइट क्लिक करना है, आपने इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाना है और ये देखिए हिडन की ऑप्शन आ रही है, आपने इस पर क्लिक कर देना है, ओके करना है, तो ये हाइड हो गया, ठीक है। इसको रिफ़्रेश करते हैं, ये देखिए रिफ़्रेश कर दिया। अब क्योंकि मैंने तो क्रिएट किया है इसलिए मेरे सामने ये इतना तो नज़र आएगा, लेकिन जैसे ही कोई और यूज़र ओपन करेगा इसको या किसी और अकाउंट से ओपन होगा तो ये हिडन ही रहेगा, ये नज़र नहीं आएगा, ठीक है। और अगर इसको शो करना है तो दोबारा प्रॉपर्टीज़ में जाके राइट क्लिक करके इसको आपने सिलेक्ट कर लेना है हिडन वाले को, यानी अनचेक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है, तो ये अब दोबारा से अपनी ओरिजिनल फॉर्म में वापस आ गया। हाइड और अनहाइड आप इस तरीके से करेंगे। अब एक टास्क ये आता है कि शॉर्टकट क्रिएट करें, ठीक है, किसी भी फोल्डर का यहाँ पे, ठीक है, या किसी भी ड्राइव का शॉर्टकट क्रिएट करें, तो उसके लिए आप राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे और शॉर्टकट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब वो पूछ रहा है कि आपने किसका शॉर्टकट बनाना है। ब्राउज़ करके आप जिस भी ड्राइव का या जिस भी चीज़ का आपने शॉर्टकट बनाना है आप वहाँ पे ले जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं फाइनल टर्म के नाम से फोल्डर है, इसका मैं शॉर्टकट बनाना चाहती हूँ, तो मैं ओके पे क्लिक करती हूँ, नेक्स्ट, ठीक है। फाइनल टर्म के नाम से इसका शॉर्टकट बन रहा है, या मैं इसका नाम चेंज भी कर सकती हूँ, ठीक है। शॉर्टकट लिख दिया यहाँ पे, फिनिश किया, तो ये देखिए फाइनल टर्म के जो फोल्डर था उसका पूरा शॉर्टकट यहाँ बन गया। शॉर्टकट का मतलब ये होता है, ये जो एरो नज़र आ रही है ये बताती है कि शॉर्टकट बन गया। तो शॉर्टकट बनाने का भी किसी ड्राइव को या किसी फोल्डर को आपको टास्क आ सकता है।
उसके बाद आ सकते हैं कि फ़ाइल क्रिएट करें, टेक्स्ट फाइल किसी पर्टिकुलर माय डॉक्यूमेंट्स में या कहीं पे भी एक टेक्स्ट फाइल क्रिएट करें, तो उसके लिए क्या करना होता है, आप राइट क्लिक करें, सेम वही न्यू पे क्लिक कर लें, ठीक है। यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की ऑप्शन आती है, आप इस पर क्लिक कर लें, ठीक है। आपने कोई हेलो या कोई भी फाइल बनानी है वो लिख दें। अब इसकी जो एक्सटेंशन होगी ना वो डॉट टेक्स्ट होनी चाहिए। आप इस पर राइट क्लिक करके देखें, प्रॉपर्टीज़ में जाएँ तो आपको इसकी एक्सटेंशन नज़र आ रही होगी, डॉट टेक्स्ट ही है। आपको अलग से डॉट टेक्स्ट लिखने की ज़रूरत नहीं, लिखें भी तो कोई मसला नहीं है, ये डॉट टेक्स्ट ही है। और अगर आप इसे रीड ओनली करना चाहते हैं, यानी कोई इसमें डेटा लिख ना सके, तो आप रीड ओनली पे क्लिक कर लें। ये भी एक टास्क आता है। फॉर एग्जांपल मैं इसके अंदर डेटा भी कुछ ऐड करती हूँ, ठीक है, इसको सेव कर दिया, ठीक हो गया। अभी रीड ओनली नहीं है, ठीक है, ये टेक्स्ट फाइल। अब मैं इसे दोबारा ओपन करती हूँ, ठीक है, ये अभी भी इसके अंदर डेटा एंटर करती हूँ, अलाउड है, सेव किया, बंद कर दिया। अब मैं इस पर राइट क्लिक करती हूँ, इसको मैं रीड ओनली करना चाह रही हूँ, प्रॉपर्टीज़ में जाती हूँ, रीड ओनली पे क्लिक कर देती हूँ, ओके कर देती हूँ। अब क्या करूँगी कि अब मैं इसके अंदर दोबारा से डेटा लिखना चाहूँगी, टाइपिंग करना चाहूँगी। मैंने कंट्रोल एस किया तो वो कहता है कि इसको आप किसी और लोकेशन पे सेव करें किसी और नाम से, क्योंकि जो हेलो डॉट टेक्स्ट की फाइल है ये तो रीड ओनली, इसके अंदर तो आप कुछ नहीं लिख सकते, तो मैं इसे कैंसिल कर देती हूँ। इसको क्लोज किया, वो कहता है आप सेव नहीं करना चाहती, मैं नहीं करना चाहती क्योंकि वो सेव करने पे ऑप्शन कह रहा है कि नया कोई फोल्डर में कोई नई फाइल बना के दे रहा है, तो मैं इसे नहीं करती हूँ, डॉट सेव। यानी रीड ओनली ने ये क्या किया कि इसके अंदर मजीद डेटा एंटर नहीं करने दे रहा है, इसको जस्ट रीड ओनली बना दिया इस फाइल को रीड ओनली की फीचर ने। तो ये भी आपके पास टास्क आ सकता है पेपर में। उसके बाद अक्सर ये भी प्रोग्राम आ जाता है कि आप एक फ़ोल्डर बनाएं और अपने नेबर्स के साथ उसे शेयर करें, ठीक है। इस तरह का भी प्रोग्राम आ जाता है कि नेटवर्क पे शेयर करें एक फ़ोल्डर बना के। तो सिंपल आपने जो भी फ़ोल्डर बनाया हो, जैसे ये टेस्ट फोल्डर ही हमने अभी क्रिएट किया, इसी को हम कर लेते हैं। इस पर राइट क्लिक किया और इसकी प्रॉपर्टीज़ में चले गए। प्रॉपर्टीज़ में आगे शेयरिंग की ऑप्शन होती है, शेयर पे क्लिक किया और उसके बाद आपने एडवांस शेयरिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। एडवांस शेयरिंग पे क्लिक करेंगे तो शेयर this folder की ऑप्शन आएगी। आप इसे जिस भी नाम से शेयर करना चाहते हैं आप उसका वो नाम रख दीजिएगा, ठीक है। उसको लिमिट करना है कि कितने यूज़र साइमल्टेनियस यानी एक वक्त में से एक्सेस कर सकते हैं। ये देखिए मैक्सिमम ट्वेंटी सेट हुआ, मिनिमम आप कुछ भी सेट कर सकते हैं कि जितने लोग इसे एक वक्त में देख सकते हैं, ठीक है। परमिशन आप सेट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि फुल कंट्रोल दे दें कि कोई भी इस फोल्डर को डिलीट भी कर सके, ठीक है, या चेंज भी कर सके, तो आप वो कर सकते हैं, चेंज का या फुल कंट्रोल का अलाउ कर सकते हैं, या नहीं भी देना चाहते तो आप इसे अलाउ मत करें, ठीक है। उसके बाद ओके करेंगे, ठीक है, इसको भी ओके करें और इस अपनी शेयरिंग को क्लोज़ कर दें। तो अब आपका ये फोल्डर शेयर हो चुका है। मेरा ख्याल से अभी इतना ही काफ़ी है इस वीडियो के लिए। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, जितने टॉपिक्स रह गए वो नेक्स्ट वीडियो में बताती हूँ। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में मुझे याद रखें। अल्लाह हाफिज़।